हेलो, मैं हूं एनके, आप देख रहे हैं एनके एनालिसिस। Russia और Ukraine के war के बीच एक मेजर डेवलपमेंट सामने आया है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, Russia और Ukraine का एक डेलीगेशन पीस टॉक के लिए टर्की में मिला हुआ है। इस डेलीगेशन का मेन उद्देश्य है इस war को किसी प्रकार से रोका जाए और ये जो बातचीत है एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाते हुए भी दिख रहा है। अभी कुछ कहना बहुत जल्दबाजी होगा, लेकिन जो Russia का मिलिट्री एक्टिविटी है खासतौर से कीव के एरिया में, उसके आसपास के रीजन में, इसमें काफ़ी कमी देखी गई है। लेकिन क्या साउथ पार्ट में भी यही सिनारियो है? ऐसा देखने को तो नहीं मिल रहा है। जैसा कि पहले साउथ पार्ट में जो चल रहा था अभी भी वैसा ही चल रहा है, लेकिन जो कीव का एरिया है उसके आसपास ज़रूर हमें कुछ मूवमेंट कम दिख रहा है, जो कि इस ये दर्शाता है कि जो हम टर्की में बातचीत चल रही है उसका कुछ ना कुछ प्रभाव तो ज़रूर पड़ रहा है। लेकिन अब क्या अब क्या Russia यहाँ से war को रोकेगा? अगर वो रोक भी देता है तो भी एक Russia बहुत बड़ा विनर के रूप में यहाँ से उभर के बाहर आएगा। जैसा कि आपको पहले ही पता है कि Russia ने पहले से ही डोनास्क और लुहांस्क जैसे एरिया पर कब्जा कर रखा है। हालांकि उसे ये स्वतंत्र देश घोषित कर दिया है। और Russia ने यहाँ पर एक लिबरेट टर्म कॉइन किया है। उन्होंने कहा कि हमने इसे लिबरेट किया है। लिबरेट ऐसा कुछ होता नहीं है, उन्होंने कब्जा ही किया है। सपोज करिए अगर ये war यहाँ पर रुक भी जाता है तो क्या Russia ये पार्ट जो दोनों पार्ट Russia ने Ukraine का ले रखा है इसे Ukraine को वापस करेगा? लगता तो ऐसा नहीं है। और अगर ये war रुकता भी है तो इससे Russia पर क्या फ़र्क पड़ेगा? Russia पर तो ऑलरेडी इतने सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं। जो बाइडेन पूरी तरह से Russia के खिलाफ दिखाई दे रहे हैं, बार बार Russia के खिलाफ स्टेटमेंट दे रहे हैं। सिर्फ जो बाइडेन ही क्यों, पूरा पूरा USA anti Russia statement दे, देता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या ये युद्ध बंद होने के बाद भी USA जो Russia पर जो इतने सारे सैंक्शंस लगा दिया है ऑलरेडी, क्या उसे लिफ्ट करेगा? ये भी एक सवाल है। अब यहाँ देखने वाली बात ये है, Russia जिसे वर्ल्ड का सुपर पावर माना जाता है, हम क्या पूरी दुनिया इसे वर्ल्ड का सुपर पावर मानती है? ये लगभग 30 से 35 दिन से Ukraine के साथ युद्ध लड़ रहा है, लेकिन अभी तक Ukraine पर पूरी तरह से कब्जा नहीं कर पाया। पूरी तरह छोड़िए, इसने कीव पे भी अभी तक कब्जा नहीं कर। यहाँ पर रशियंस को Ukraine आर्मी से बहुत ही टफ फाइट बैक देखने को मिला। इस war में अब तक बहुत सारे लोगों मारे जा चुके हैं, Russia की तरफ से भी और Ukraine की तरफ से। हालांकि यहाँ पर Ukraine को हैवी लॉस हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि Russia को इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ा है। Russia को भी इस war का बहुत ही नुकसान झेलना पड़ रहा है। अब ये देखने वाली बात है कि Russia इस युद्ध को और कितने दिन तक अफोर्ड कर सकता है। ये जो लॉन्ग टर्म war होते हैं, इससे इकोनॉमी हमेशा ही बुरी तरह से प्रभावित होती है और यहाँ पर Russia के ऊपर इतने सारे सैंक्शंस लगा दिए गए हैं जिससे तो Russia की इकोनॉमी तो पूरी तरह से बर्बाद ही हो चुकी है। एक रिपोर्ट के दावे के अनुसार ऐसा लग रहा है कि जो Russia है वो टॉप ट्वेंटी कंट्री के लिस्ट से बाहर हो जाएगा। अगर ऐसा होता है तो Russia ऑटोमेटिक जी ट्वेंटी से भी बाहर हो जाएगा। America तो चाहता ही है कि Russia को जी ट्वेंटी से बाहर कर दिया जाए। अगर ये war इसी प्रकार से लंबा खींचता है तो Russia के बेनिफिट में कहीं से भी दिखाई नहीं पड़ रहा है। अगर ये युद्ध यहाँ रुकता है तो Russia के लिए एक एस्केप पॉइंट के रूप में साबित हो सकता है। यहाँ पर Russia भी कंप्रोमाइज़ करता हुआ थोड़ा बहुत तो दिखाई पड़ ही रहा है। बट बात अब यहीं पर अगर रुक जाती है कि Russia पर लगे इन हैवी सैंक्शंस का क्या होगा। लगता तो ये अगर Russia ने पुल बैक किया तो उसके ऊपर लगे इन, इन सैंक्शंस को धीरे धीरे करके हटाया जाए। अपार्ट फ्रॉम America, अभी अभी एक यूके से स्टेटमेंट आया है कि यदि Russia ने पुल बैक किया तो हम उसके सैंक्शंस को धीरे धीरे करके हटा लेंगे, और यदि ऐसा होता है तो ये एक पॉजिटिव स्टेप जरूर होगा। अब हमें आशा ये करनी चाहिए जो ये टर्की में है, ये जो पीस मीटिंग है, ये एक पॉजिटिव नोट पे ख़त्म हो, ताकि ये युद्ध समाप्त हो और सभी लोगों के लिए अच्छा ही होगा। नहीं तो होने को तो कुछ भी हो सकता है, स्पेस टक का कोई निर्णय ही नहीं आए और ये युद्ध है जो ऐसी तरह से कंटिन्यू होता जाए।
बट आप सपोज करो अगर Russia ने युद्ध यहाँ पर रोक दिया तो क्या वो Ukraine को उसका डोनाल्स और लुहांस्क का जो एरिया है उसने कब्जा कर रखा है उसको वापस देगा? एकदम ऐसा लगता नहीं है वो कि देने वाला है। बट Ukraine के जो बाकी के पार्ट पर Russia है वहाँ से वो अपने सेना को पुल बैक जरूर कर सकता है, ऐसा अभी तो देखने से लग रहा है।
अगर Russia ऐसा करता भी है तो भी Ukraine को भारी शर्तों का सामना करना पड़ सकता है। संभवतः Russia पूरी कोशिश करेगा कि जो Ukraine है उसको ये लिखित में दे कि वो कभी भी नाटो में शामिल नहीं हो सकता है। हो सकता है वो यूरोपियन यूनियन में शामिल होने के लिए कुछ शर्तों के साथ मंजूरी दे भी दे। और Russia ये भी कोशिश करेगा कि जो Ukraine है ना वो वेस्ट और Russia के बीच हमेशा एक न्यूट्रल पोजीशन बना के रखे। अब इन सारे सिनेरियो में यदि युद्ध रुक जाता है तो इससे भारत पर क्या असर पड़ेगा? आपको पता ही होगा भारत ने Russia के साथ बहुत सारे डिफेंस डील कर रखा है। इस war के वजह से ये सभी जो डील्स हैं वो पेंडिंग में पड़ा हुआ है। अगर ये war खत्म होता है और Russia पर से जो सैंक्शंस लगे हैं उसे हटाए जाते हैं तो ये जो डील्स हैं ये आगे प्रोग्रेस कर सकती हैं, जो भारत के लिए एक अच्छी खबर है। अगर अब हम भारत की बात करें तो भारत का जो Russia के साथ रिलेशनशिप है वो बहुत ही अच्छा है। इस पूरे war टाइम में भारत ने Russia के किसी भी फोरम पर कोई भी विरोध नहीं किया, बल्कि उल्टा ही इतने सारे सैंक्शन होने के बावजूद भारत ने Russia के साथ ऑयल, कोल और नेचुरल गैस जैसे इंपॉर्टेंट चीज़ों के इंपोर्ट को लेकर एक डील किया। अब सपोज करिए कि ये युद्ध जो है खत्म होता है और Russia के ऊपर लगे सारे सैंक्शंस को भी हटा लिया जाते हैं, तो Russia की जो इकोनॉमी है एक बार फिर से ब्रीथ करेगी। और ये बात भारत के लिए भी अच्छी है। यदि Russia युद्ध से फ्री होता है तो जो हमारा डिफेंस डील है Russia के साथ, उसमें जो भी इक्विपमेंट है वो भारत को रेगुलरली प्रोवाइड होता रहेगा। पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं चाहता कि Russia की इकोनॉमी जो है ना वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाए और Russia जो है ना पूरी तरह से डिपेंडेंट। भारत तो ये बिल्कुल भी नहीं चाहता। उम्मीद करते हैं कि इस war का अंत हो, Russia पर लगे सारे सैंक्शंस हटें, Russia ब्रीथ करे, Ukraine ब्रीथ करे, पूरा वर्ल्ड ब्रीथ करे, भारत ब्रीथ करे। ये रहा आज का हमारा एनालिसिस। यदि आपको हमारा ये एनालिसिस पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हम आपको अगले वीडियो में आपसे एक नए टॉपिक के साथ।